नमस्कार, NewsClick के डेली राउंडअप में आपका स्वागत है। मेरा नाम है सत्यम। सबसे पहले नजर डाल लेते हैं आज की सुर्खियों पर। SIT ने कहा लखीमपुरkheri कांड सोची समझी साजिश। यूपी चुनाव में क्या मुफ्त राशन बांटने से महंगाई भूल जाएगी जनता? Bhopal में सीवेज लाइन को चेक कर रहे दो कर्मचारियों की मौत। और कोरोना अपडेट में देश में करीब 19 महीने बाद 6000 से कम नए मामले। 3 अक्टूबर को उत्तर प्रदेश के लखीमपुरkheri में गृह राज्य मंत्री Ajay Mishra के बेटे Ashish Mishra की गाड़ी से जो चार किसानों की मौत हुई थी, उस हत्या के मामले में SIT ने आज बड़ा बयान दिया है। SIT ने कहा है कि यह घटना योजनाबद्ध यानी सोची समझी साजिश थी और किसानों को जान से मारने के मकसद से गाड़ी चढ़ाई गई थी। इसके साथ ही SIT ने 13 आरोपियों पर धाराएं बढ़ाए जाने का भी सुझाव दिया है। ये घटना उस वक्त हुई थी जब किसान शांतिपूर्ण प्रदर्शन करते हुए काले झंडे दिखा रहे थे। उसी समय एक काली गाड़ी आई जिसने किसानों को बेरहमी से कुचल दिया था और ये गाड़ी Ashish Mishra की थी। Ashish Mishra सभी अन्य 12 आरोपियों के साथ जेल में बंद है और उसकी जमानत याचिका पर 6 जनवरी को सुनवाई होनी है। देश भर के किसानों और विपक्षी दलों ने लंबे समय से यह मांग की है कि आरोपी आशीष के जो पिता राज्य गृह मंत्री Ajay Mishra टेनी हैं, उनको बर्खास्त किया जाए, मगर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी या भारतीय जनता पार्टी ने इसको लेकर कोई कार्रवाई अभी तक नहीं की है। और सोमवार को एक तरफ जहां पीएम मोदी ने बनारस में काशी कॉरिडोर का मेगा इवेंट किया, वहीं दूसरी तरफ एक ऐसी तस्वीर भी सामने आई जिसे जनता के साथ एक मजाक के तौर पर देखा जा रहा है। उत्तर प्रदेश सरकार ने बढ़ती महंगाई पर जवाब देने के बजाय राशन के मुफ्त पैकेट बांटे हैं, जिस पर पीएम मोदी और योगी की फोटो लगी हुई है और लिखा है, सोच ईमानदार काम दमदार। अब सवाल यह उठता है कि चुनाव से पहले जो मुफ्त के नाम पर राशन बांटा जा रहा है, क्या इस राशन से जो यूपी की जनता है बढ़ती महंगाई को भूल जाएगी? और अब चलते हैं Madhya Pradesh. Madhya Pradesh की राजधानी Bhopal में सीवेज लाइन बिछाने का काम कर रही अंकिता कंस्ट्रक्शन कंपनी के दो कर्मचारियों की गांधीनगर में मौत हो गई। ये कंपनी गुजरात की है। ये दोनों सीवेज लाइन की मेंटेनेंस चेक कर रहे थे। यह हादसा सोमवार 13 दिसंबर को दोपहर 3 बजे के बाद के आसपास लाऊखेड़ी में हुआ था। दम घुटने से 28 साल के सीवर इंजीनियर दीपक शर्मा और 22 साल के मजदूर भरत की मौत हुई है और पुलिस ने दोनों की बॉडी को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। इस घटना पर नगरीय विकास एवं आवास मंत्री Bhupendra Singh ने दुख जताते हुए डिविजनल कमिश्नर को जांच के आदेश दिए हैं और 24 घंटे में रिपोर्ट मांगी है। आपको बता दें कि लगभग 2 महीने पहले एमपी के Singrauli जिले में भी सीवेज सफाई के दौरान 3 लोगों की मौत हो गई थी। उस मामले में कंपनी के खिलाफ एफआईआर भी दर्ज की गई थी।
भारत में मैनुअल स्कैवेंजिंग यानी हाथ से मैला उठाने की जो प्रथा है, उसके खिलाफ 2013 का manual scavengers and their rehabilitation act तो मौजूद है, मगर ये प्रथा आज भी जारी है। वहीं मंगलवार को केंद्र सरकार ने लोकसभा में एक हैरान करने वाला बयान दिया है, जिसमें यह कहा कि मैला उठाते हुए किसी भी शख्स की मौत नहीं हुई है, मगर सीवर और सेप्टिक टैंक साफ करते हुए पिछले पांच सालों में 321 लोगों की मौत हो चुकी है। 2018 के आंकड़ों के मुताबिक भारत में अट्ठावन लोग आज भी Manual Scavengers के तौर पर काम कर रहे हैं। और अब बात कोरोना वायरस की। स्वास्थ्य मंत्रालय के आंकड़ों के अनुसार करीब 19 महीने बाद कोरोना के 6000 से कम यानी पाँच नए मामले सामने आए हैं और इस बीच दो सौ बावन लोगों की मौत हुई है। मगर देश भर में ओमिक्रॉन का खतरा भी जो है बढ़ता जा रहा है और अब तक ओमिक्रॉन वेरिएंट के कुल 41 मामले सामने आ चुके हैं। वहीं कल ब्रिटेन में ओमिक्रॉन से एक मरीज की मौत का भी मामला सामने आया, जिसको माना जा रहा है कि दुनिया भर में ओमिक्रॉन से हुई ये पहली मौत है। आज के डेली राउंडअप में सिर्फ इतना ही। जाते जाते आपको छोड़ जाते हैं पीएम मोदी के बनारस दौरे के मद्देनजर इरफान के इस कार्टून के साथ। देखने के लिए शुक्रिया।